Vidya Bharti Kashi Prant के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हम लोग क्लास टेंथ यानी कक्षा दस की मैथ्स विषय के बारे में चर्चा कर रहे हैं। हमने आपको पिछली वीडियो में निर्देशांक ज्यामिति निर्देशांक ज्यामिति के बारे में हमने डिस्कशन किया है और आज का जो वीडियो होने वाला है निर्देशांक ज्यामिति का पार्ट टू होना है। आपको बता दें, निर्देशांक ज्यामिति में हम लोग आज जो पढ़ेंगे वह दो बिंदुओं के बीच की दूरी के बारे में चर्चा होगी, यानी कि दो बिंदुओं के बीच की दूरी कैसे निकालना है, इस फॉर्मूले के साथ एक दो एग्जाम्पल आपको हम देख के सिखाएंगे। आइए सीखते हैं निर्देशांक ज्यामिति की दो बिंदुओं के बीच की दूरी कैसे ज्ञात करते हैं। आज का जो पॉइंट है वह है दो बिंदुओं के बीच की दूरी, दो बिंदुओं के बीच की दूरी, बीच की दूरी यानी कि डिस्टेंस कैसे निकालना है अगर आपको दो पॉइंट फाइंड आउट रहे, यानी कि दो बिंदु के निर्देशांक ज्ञात रहेंगे तो उनका हम डिस्टेंस कैसे फाइंड आउट करेंगे, इसी पे डिस्कशन करने वाले हैं। आइए हम देखते हैं इस फॉर्मूले को कैसे क्या प्लान करना होता है। मान लीजिए आप कोई यहाँ पर प्लान करेंगे, एक्सिस ले लीजिए, निर्देशांक ले लीजिए। हमने आपसे कहा आप निर्देशांक को सेट करेंगे, ये आपका एक्स एक्सिस हुआ, ये एक्स डैश हुआ, ये वाई एक्सिस हो गया और ये वाई डैश एक्सिस हुआ और ये ओरिजिन हो गया। चले, ये हमारे अक्षों की बात होगी। ये तो हमने पीछे पिछली वीडियो में हमने ऑलरेडी देख देख लिया है, यानी कि X O X dash Y O Y dash, ये एक्स ओ एक्स डैश जो है एक्स अक्ष को बताता है, Y O Y dash Y अक्ष को बताता है। तो हम इस पर डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे क्या प्लान करना है, किस तरीके से पॉइंट को सेट करना है। ये आपका फर्स्ट कोऑर्डिनेट है, सेकेंड कोऑर्डिनेट है, थर्ड है और ये फोर्थ कोऑर्डिनेट है। कुल चार कोऑर्डिनेट आपके पास डिनोटेड हैं। तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट कोऑर्डिनेट में फर्स्ट कोऑर्डिनेट में कोई दो पॉइंट हम लोग लेने वाले हैं। यानी हमने मान लिया कि प्रथम चतुर्थांश में कोई दो बिंदु आपके पास सेलेक्टेड है। मैंने कहा फर्स्ट कोऑर्डिनेट में दो बिंदु आपने ले लिया, जिसका नामकरण हमने कर दिया P और Q। हमने दो पॉइंट सेट किया, एक ये पॉइंट है आपका और एक पॉइंट यहां पर है, और इसका नामकरण हमने कर दिया P, और इसका जो निर्देशांक है हमने कहा x one comma Y one है।
और ये पॉइंट हमारा क्या है, इसका नाम हमने कर, करण कर दिया Q, और इसका जो निर्देशांक है इसको हमने बना दिया x2 comma y2 बना दिया। ध्यान देंगे, हमने कहा कोऑर्डिनेट को हमने टारगेट किया है, फर्स्ट कोऑर्डिनेट, फर्स्ट कोऑर्डिनेट में दो बिंदु लिया, एक P और एक Q, जिसका निर्देशांक आपको दिया गया x1 comma y1, इसका x2 comma y2 आपके पास प्रिंटेड है। अगले पॉइंट में हम लोग डिस्कस करने वाले क्या है कि जो ये पॉइंट आपने सेलेक्ट किया है, जो पॉइंट आपने सेलेक्ट किया है, इस पॉइंट से एक्स एक्सिस पर लंब रेखा खींच दीजिए, और ये जो पॉइंट आपने लिया Q, इससे एक्स एक्सिस पर लंब रेखा खींच दीजिए, और इसका हमने नाम दे दिया, इसका तो L दिया, इसका नामकरण कर दिया हमने M कर दिया। फिर से ध्यान देंगे, हमने क्या किया, फर्स्ट कोऑर्डिनेट में दो बिंदु के निर्देशांक लिए, एक का नाम P, एक का नाम Q हो गया। उसके बाद हमने क्या किया, P का निर्देशांक बताया आपको x1 comma y1 है, Q का निर्देशांक x2 comma y2 है, और हमने क्या किया, बिंदु P से x अक्ष पर लंब रेखा PL खींचा है। हमने क्या कहा, बिंदु P से x axis पर लंब रेखा PL खींचा है, बिंदु Q से x axis पर लंब रेखा QM खींचा है। फिर उसके बाद हमने क्या किया, इस QM पर, QM पर हमने P से एक लंब रेखा खींच दिया और इसका नाम हमने कर दिया क्या, PN नामकरण कर दिया इसका। सभी को क्लियर हो गया होगा, यानी हमने कुछ पॉइंट सेट किया, ये क्लियर हो गया। बिंदु P से QM पर लंब रेखा खींचा, उसका नामकरण हमने किया PN। अब आप सिंपली देखेंगे ये x1 और ये y1 है, यानी कहने का सेंस क्या है इसके बारे में समझे। हमने आपसे कहा क्या, ये यहां से लेके यहां तक का जो डिस्टेंस है, ये मूल बिंदु से स्टार्ट करके और यहां तक का जो डिस्टेंस है वो हमारा x1 है। ध्यान रखें, कहीं डाउट नहीं आना चाहिए। हमने कहा ये OL, OL की जो लंबाई आ रही है वो x1 आ गई है। फिर अगले पॉइंट में हमने आपसे कहा कि यहां की बात करें, Q की तक की बात करें, यानी यहां से लेकर के ये M तक ये हमारे जो डिस्टेंस है वह x2 है भैया। क्लियर हो गया? यानी हमने आपसे कहा कि O से L तक की जो डिस्टेंस दूरी है वो x1 है, O से M तक का जो डिस्टेंस है वो x2 है। सेम डिक्टू ऐसे ही आई यहाँ पे, यहां से लेके यहां तक P से L तक का ये y1 distance है, y1 है। और भैया ध्यान देंगे, ये Q से लेके M तक, यहां से लेके यहां तक, Q से M तक का जो डिस्टेंस है ये y2 है। एकदम क्लियर रहिएगा, कहीं पर if what होगा आप तुरंत डिस्कस करेंगे, हम आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। आप देख रहे होंगे ये एक आयत का आकृति बन गया होगा, आयत के आमने सामने की भुजा बराबर होती है, तो ये y1 है तो अगला वाला यह भी y1 होगा। ध्यान देंगे, यह भी क्या होगा, y1 हो जाएगा। क्लियर है बात? यहां से y1 हो गया। अब यहां पर देखिए ये डिस्टेंस सही है हमको, ध्यान देंगे, सबका मान थोड़ा थोड़ा लिखता चलूं जिससे आपका कंफ्यूजन को समाप्त हो जाए। हमने आपसे कहा OL, आपको ऑलरेडी पता चल गया होगा, OL बराबर हमने आपसे कहा x1 है, फिर आगे ध्यान दीजिएगा, ओ एम, ओ एम बराबर हमने आपसे क्या कहा भैया, O M is equal to हमने आपसे कहा एक्स टू है, कितना भैया, एक्स टू है। अब आप ध्यान देंगे हमें एल एम चाहिए, क्या चाहिए हमको भैया, एल एम। एल एम कैसे आएगा, अगर हम इस टोटल डिस्टेंस में से यानी कि इस एक्स टू में से इस एक्स वन को निकाल दे तो ये वाला निकल जाएगा। एकदम सिंपल प्लान समझो। अगर मान लीजिए हमने कहा यहां से लेके यहां तक की दूरी दस है, ओ से एम तक की दूरी दस है और ओ से एल तक की दूरी तीन है, ओ से एल तीन इकाई दूरी, ओ से एम दस इकाई दूरी। आपको पता है एल से एन की दूरी कितनी आएगी, दस में से तीन घटा देंगे सात दूरी, सात इकाई दूरी आ जाएगी आपको। यानी कहने का सेंस क्या हो गया कि एल एम बराबर, यहां ध्यान देंगे एल एम, एल एम, ये एल एम चाहिए तो ओ एम पूरा कितना भैया, ओ एम माइनस कितना भैया, ओ एल। यहां पर आप घटा देंगे तो वैल्यू आपको मिल जाएगी। आपको पता है ओ एम की वैल्यू आपको ऑलरेडी पता है एक्स टू है और माइनस कितना भैया, इसका मान एक्स वन है, तो ये आपको एल एम की वैल्यू आपको आ जाएगी। एल एम निकल गया। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, चलिए अगर ये इतनी बातें आ गई तो थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, क्या पॉइंट बन के आएगा सुनेंगे। सेम डिक्टो ऐसे आगे बढ़िए, यहां पर आइए, ये पी एल, पी एल की जो लंबाई है P L is equal to ये वाई वन है भैया, ये वाई वन प्रिंटेड हो गया। पी एल यदि वाई वन है और आपको दिया है क्यू एम, क्यू एम कितना दिया भैया, Q M is equal to आपने कहा वाई टू है सर। अब मैं आपसे पूछूं कि मुझे क्यू एन चाहिए, क्या चाहिए हमको, क्यू एन। आप देखेंगे Q N is equal to क्या हो जाएगा, क्यू क्यू एन ये इतना दूरी चाहिए तो ये टोटल दूरी में से ये वाली दूरी निकाल दीजिए। यहां पर यानी कहने का सेंस क्या हो गया कि Q M, Q M minus Q M minus हो गया, यहां पर भैया कितना एन एम या एम एन कर दिया हमने। आपको बता दूं यहां से क्यू एन निकालेंगे आप, क्यू एन बराबर कितना भैया, क्यू एम का मान वाई टू है और इसका मान वाई वन है, यहां पर जो वैल्यू आ गई कितनी भैया, वाई टू माइनस कितना आ गया भैया, वाई वन आ गया डिस्टेंस, ये भी आपको पता हो गया। आइए मान रखते हैं भैया, एल एम का मान कितना आया है यहां पर देख लीजिए, एल एम यहां पर आपका प्रिंट आउट है, यहां पर क्यू एन प्रिंट आउट है, और आप देख रहे होंगे इस ट्रायंगल में ये बन रहा है समकोण त्रिभुज। क्या बन रहा है, राइट एंगल ट्रायंगल, यानी समकोण त्रिभुज आपका प्रिंटेड है भैया। यानी हम आपसे डिस्कशन करते हैं, यहां से यहां तक का डिस्टेंस आपने निकाल लिया है x two minus x one. अगर ये x two minus x one है ये वाला, ये distance x two minus x one है। आपको पता है इसके सामने यह भी हो जाए कितना भैया, यह भी होगा x two minus x one. क्यों? क्योंकि आयत के आमने सामने की भुजा बराबर होती है। ये इतना क्लियर हो गया। अब यहां पर आपको ये भी आपने निकाल लिया, यहां से यहां तक का डिस्टेंस आपने निकाला है, अभी इसका डिस्टेंस आपने निकाला है, क्या निकल के आया यहां पर साइड में क्यू एन निकाला आपने, ये वाई डिस्टेंस कितना है, y two minus y one है, y two minus y one आपके पास प्रिंटेड है, y two minus y one. एकदम सिंपल से देखिएगा, ये सारा चीज एकदम क्लियर रहेगा आपका, y two minus y one ये यहां तक हो गया, ठीक है। अब आपको ये पता हो गया। अब आप यहां पर देख रहे होंगे ये समकोण त्रिभुज है, तो पाइथागोरस का थ्योरम यहां पर काम करेगा। आइए हम यहां पर डिस्कस करते हैं पाइथागोरस थ्योरम कैसे प्लान करेंगे आप। चलिए ध्यान देंगे। अब हम यहां पर देखेंगे त्रिभुज, त्रिभुज क्या है भैया, क्यू एन पी या पी एन क्यू में, या आप जो भी चाहिए पी क्यू एन आप कर दीजिए या क्यू एन पी में कर दिया। त्रिभुज यहां पर प्लान किया, त्रिभुज पी एन क्यू में, ये समकोण त्रिभुज है, यानी हमने आपसे कहा पी एन क्यू में ये कोण एन जो है समकोण यानी राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है भैया। आपको यहां पर पता है पाइथागोरस थ्योरम क्या होगा भैया, ये पी क्यू का स्क्वायर यानी कर्ण का स्क्वायर, यानी पी क्यू का स्क्वायर इज इक्वल टू हो जाएगा क्यू एन का स्क्वायर, क्यू एन का स्क्वायर प्लस हो जाएगा यहां पर कितना भैया, पी एन का स्क्वायर, पी एन का होल स्क्वायर। आपको बता दूं यहां पर जब प्लान बनाएंगे आप, यहां पर प्लान बनाएंगे, इसको थोड़ा सा ऊपर लेते हैं, आपको सबका मान पता हुआ है, पता पता चल गया है, सबकी वैल्यू आप फटाफट रख दीजिए। जैसे वैल्यू आप रखेंगे आप देखेंगे पीक्यू, पीक्यू की वैल्यू आपको पीक्यू नहीं पता है, पीक्यू निकालना वही तो दूरी निकालनी है, तो यानी यहां पर बात बन गया ये पीक्यू का स्क्वायर हो गया is equal to Q N का मान आपको यहां पर पता है, क्या पता भैया, y two minus y one का होल स्क्वायर हो गया। और आपको बता दूं यहां पर ये एल एन का मान पता हुआ है भैया, एल एन, एल एम पता है, जो ये एल एम है, एल एम बराबर कितना भैया, ये आपका पी एन है, ऑलरेडी आप देख चुके हैं, एल एम बराबर पी एन, कितनी वैल्यू आपके यहाँ पर, तो यहाँ पर बन जाएगा प्लस है, ये x two minus x one का होल स्क्वायर बन गया। आपको बताऊं ये स्क्वायर हटेगा, स्क्वायर रूट लग जाएगा, यानी केवल और केवल पी क्यू आप निकालेंगे, इन रूट ऑफ हो गया। पहले एक्स की वैल्यू को पहले कर दीजिए, x two minus x one का होल स्क्वायर बना दिया, plus y two minus y one का होल स्क्वायर बना दिया, यही आपका दूरी का फॉर्मूला बन गया।
आप इसके अकॉर्डिंग प्रश्न सॉल्व करेंगे। यानी PQ क्या है, बिंदु P और Q के बीच की जो दूरी है वह हमारा कुछ फॉर्म ऐसे ही बन के आएगा। यानी आपको क्लियर हो गया, यानी कहने का सेंस क्या हो गया, अब आप समझ जाएंगे बात को। देखिए यहां पर देखिएगा, हमें ये बिंदु दिया था, बिंदु P से Q के बीच की जो दूरी निकालनी है, आपको केवल फॉर्मूला क्या यूज करना है, स्क्वायर रूट के अंदर क्या बन जाएगा भैया, जो कि हमने आपको निकाल के अभी भी दिखाया। देखेंगे ये आपने पढ़ा है, PQ की दूरी जो आपको निकल के आई है x2 minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। आर अथवा करके आप ये भी कर सकते हैं, आर आर अथवा आप ये भी कर सकते हैं क्या कि PQ बराबर PQ बराबर इन स्क्वायर रूट के अंदर x1 minus x to का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर। यह भी फॉर्मूला आप यूज कर सकते हैं, कोई इब्बट नहीं है, कहीं से डाउट नहीं होना चाहिए। चाहे x1 minus x to का होल स्क्वायर करो, चाहे y1 और y1 minus y to का होल स्क्वायर करो, चाहे ये करो, दोनों का परिणाम सेम आता है, क्योंकि वर्ग करने पर निगेटिव हो या पॉजिटिव है, वैल्यू पॉजिटिव ही देता है। क्लियर हो गई बात? तो आपका प्रूविंग पार्ट यही होगा। एक एग्जाम्पल देखिए, फिर आगे का हम डिस्कशन करते हैं। आइए एक एग्जाम्पल देखा जाता है कैसे प्लान करना है। एक एग्जाम्पल लेते हैं कोई हम, और एक छोटा सा एग्जाम्पल देखा जाए एकदम एंजॉय के साथ। जैसे एक प्रश्न आपके पास प्रिंटेड है, बिंदु बिंदु लिखा है five comma eight, five comma eight और एंड का सिंबल है, और minus three comma two, three comma two के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए, के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। चलिए ये हमने प्रश्न कहा, ये दो बिंदु के निर्देशांक आपको दे दिए गए और इसकी दूरी हमने आपसे पूछा कि इसके बीच का डिस्टेंस क्या होगा। आइए हम सॉल्व में देखते हैं कैसे आपको करना है। एकदम सिंपल प्लान है, ध्यान देंगे। ये जो बिंदु दिया है ना, ये वाकई में ये फाइव कामा एट बिंदु दिया है, बिंदु दिया है भैया फाइव कामा एट, और आपको दिया दूसरा बिंदु दिया है, क्या दिया भैया, माइनस थ्री कामा टू दिया है। क्लियर है बात? यानी कहने का सेंस ये है कि x1 की जो वैल्यू है, x1 की जो वैल्यू है वह वैल्यू पांच के बराबर, पहला x1 है, दूसरा ये y1 है, y1 की वैल्यू जो है आठ के इक्वल है, x2 की जो वैल्यू है भैया वो माइनस थ्री के इक्वल है, और x2 की y2 की जो वैल्यू है भैया वो हमारे टू के इक्वल है। क्लियर होगी बात?
चलिए यहां पर बात होगी ये। अब आपको दूरी निकालना है तो दूरी का आप सूत्र लगाएंगे। यहां पर दो बिंदुओं के बीच की दूरी का सूत्र जो आपने पढ़ा है, दूरी बराबर आपने पढ़ा है, दूरी का जो सूत्र है, या पी क्यू भी आप नामकरण कर लीजिए, कोई इश्यू नहीं है वहां पर, आप जो चाहें आप कर देंगे। चलिए दूरी बराबर आपने पढ़ा स्क्वायर रूट के अंदर x2 two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। बस इसी फॉर्मूले पे आप प्रिंट आउट कर दीजिए, आपको वैल्यू मिल जाएगी। ध्यान देंगे इन स्क्वायर रूट के अंदर x2 two minus x one का whole square minus three minus five का होल स्क्वायर प्लस हो गया y2 two minus y one का whole square two minus eight का होल स्क्वायर। आपको बता दूं अगले पॉइंट में आप आएंगे, हल कर दीजिए इसको। जैसे आप सॉल्व करेंगे तो स्क्वायर रूट के अंदर माइनस थ्री और माइनस फाइव मिलके माइनस एट हो जाएगा और ये होल स्क्वायर हो गया, और ये दो में से आठ घट जाएगा तो केवल और केवल माइनस छह आएगा, माइनस सिक्स का स्क्वायर हो गया। अगले पॉइंट में आएंगे भैया, माइनस का स्क्वायर करेंगे तो प्लस बन जाएगा, सिक्सटी फोर हो गया, आठ अठाई चौसठ, और छह का स्क्वायर करेंगे छत्तीस होता है, थर्टी सिक्स आया, चौसठ और छत्तीस जोड़ देंगे तो आपका आएगा सौ। और आपको बताऊं सौ जो वर्गमूल होता है वो दस का होता है, दस यहां पर इकाई मात्रक या इकाई आप कर देंगे, इकाई मात्रक। आपको पता है दूरी नाप रहे हैं, कोई ना कोई यूनिट आपका यूज होगा। आप सिंपली क्या करेंगे भैया, इनके बीच की, दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी इजीली आप निकाल लेंगे। तो प्रश्न समझ में आ गया होगा कि कैसे क्या प्रोसेस करना होता है। एक आध प्रश्न और छोटा मोटा अगर देखना चाहें एक आध देख लीजिए। एक टॉपिक, एक वीडियो हमारा कंप्लीट बनेगा जिस वीडियो में हम आपको केवल और केवल न्यूमेरिकल को सॉल्व कराएंगे, वहां पर स्टैंडर्ड लेवल के न्यूमेरिकल डिस्कस किए जाएंगे। जैसे एक छोटा सा हम लेते हैं, आपका एक एग्जांपल और ले लेते हैं। आइए हम देख लेते हैं वो एग्जांपल ठीक दिख रहा है, एक छोटा सा और प्रिंट आउट करते हैं। एग्जाम्पल देखिएगा क्या है। जैसे प्रश्न में लिखा है बिंदु, ट्रिग्नोमेट्री फॉर्म है इसलिए मैं इसको करा रहा हूं। बिंदु लिखा है a cos theta, a cos theta comma लिखा है a sine theta, a sine theta की की मूल बिंदु, मूल बिंदु से दूरी ज्ञात कीजिए, दूरी ज्ञात कीजिए। ये प्रश्न है आपका a cos theta plus a sine theta के मूल बिंदु से दूरी। अभी दो छोटा छोटा पॉइंट बताने वाला हूं, ये एग्जांपल कर लीजिए, उसके बाद मैं आपको पॉइंट बताऊं, बस एक दो मिनट का काम रहेगा। आइए देखते हैं कैसे इसको सॉल्व करना है। सॉल्व आपको बता दूं कि इस बिंदु का मूल बिंदु के साथ दूरी पूछा है। मूल बिंदु का निर्देशांक हमेशा जीरो कॉमा जीरो होता है। आप यहां पर करें क्या, बिंदु बिंदु A cos theta comma A sine theta और क्या भैया मूल बिंदु, मूल बिंदु कितना भैया जीरो कामा जीरो से दूरी, यही निकालना है। यानी आपको पता है कि x1 बराबर आपके पास है a cos theta, और आपको बताऊं ये अगला वाला ये y1 है, y1 बराबर a sin theta है, और आपको बता दूं ये x2, x2, x2 बराबर दिया है जीरो है अगला वाला, और ये y2 बराबर क्या दिया है, यह भी जीरो है। क्लियर? अब दूरी का फॉर्मूला आप यूज कर दीजिए। दूरी, दूरी बराबर in root of, directly कर रहा हूं भैया, अब सूत्र नहीं लिख के दिखाऊंगा मैं, चलो x1 minus x2 कर देता हूं। यहां पर क्या कर दिया, a cos theta minus zero का whole square, x1 minus x2 का whole square plus y1 minus y2 का होल स्क्वायर, यानी a sin theta minus zero का होल स्क्वायर कर दिया। आपको बता दूं थोड़ा सा और आगे कैलकुलेट करेंगे, यहां पर क्या बन जाएगा, इन रूट ऑफ हो जाएगा। ये भैया जीरो से घटाएं कोई मतलब है नहीं, a square cos square theta बन गया plus a square sine square theta बन गया। डन हो गया। इन दोनों में ए स्क्वायर कॉमन दिख रहा होगा आपको, आप कॉमन लेंगे, ए स्क्वायर बाहर लेंगे, यहां पर ब्रेक के अंदर बचेगा cos square plus sine square, जिसको हमने लिख दिया क्या, कॉस स्क्वायर थीटा प्लस यहां पर आपको पता चल गया साइन स्क्वायर थीटा। और आपको याद होगा त्रिकोणमिति सर्वसम का नंबर एक, sine square theta plus cos square theta बराबर एक होता है, तो ये रूट के अंदर केवल ए स्क्वायर आएगा क्योंकि इसका मान एक हो गया भैया। अब आपको पता है ए स्क्वायर का वर्गमूल कितना होता है, केवल ए होता है, इतना इकाई मात्रक इसका आंसर बन जाएगा। एकदम एंजॉय के साथ आप कर सकते होंगे। अच्छा लगा होगा। आप एक छोटा दो पॉइंट देख लीजिए, बस छोटे छोटे हैं, बस सुन लीजिए, उनसे काम क्लोज हो जाएंगे। जैसे आपसे बात कही जाए, जब शब्द आ जाए मूल बिंदु, क्या आ जाए मूल बिंदु, कोई एक पॉइंट दी और मूल बिंदु से दूरी कहे तो मूल बिंदु के निर्देशांक जो होता है, मूल बिंदु का निर्देशांक, मूल बिंदु का निर्देशांक हमेशा जीरो कामा जीरो ही होता है, वही लेना है। एक चीज, अगर दूरी के अनुसार दूरी के अनुसार अनुसार संरेख के बारे में कहा जाए, संरेख, संरेख की चर्चा हो, दूरी के अनुसार संरेख होने के प्रतिबंध की चर्चा की जाए कि संरेख है कि नहीं है, तो आपको बताऊं दो दूरियों का योगफल, दो दूरियों का योगफल, दो दूरियों का योगफल, दो दूरियों का योगफल बराबर तीसरी दूरी, तीसरी दूरी हो। यानी हमने आपसे कहा कि दूरी के अनुसार अगर संरेख का कोई प्रतिबंध आए तो ये प्रतिबंध आप दिमाग में रखेंगे। किसी भी दो दूरी, दो छोटी दूरी का योगफल अगर निकालें वह तीसरी दूरी के बराबर हो जाए, बराबर हो तो, तो क्या होगा, वह संरेख होगा, संरेख होगा। ये याद रखना हमेशा के लिए, ये प्लान आप बना के रखेंगे। यानी हमने आपसे बताया कि जब मूल बिंदु के निर्देशांक की चर्चा होगी तो वहां पर आपको जीरो कामा जीरो लेना है उस पॉइंट को, और जहां पर बात के दूरी के अनुसार संरेख होने के प्रतिबंध की चर्चा की जाए तो आप दो छोटी छोटी जो दूरियां दी जाएंगी उन दोनों का योगफल यदि तीसरी दूरी की तीसरी दूरी की लंबाई के बराबर हो गया या तीसरी दूरी के बराबर हो गया तो आप कहेंगे कि यह दिया गया पॉइंट जो होगा संरेख हो जाएगा। बात कंफर्म हो गया। दूरी के अनुसार हमने कहा दो दूरी का योगफल तीसरी दूरी के बराबर, इसका मतलब क्या है, वह संरेख हो जाएगा। आपको ये पॉइंट समझ में आ गया होगा, कोई कंफ्यूजन नहीं। कहीं पर बट रहेगा कमेंट में आप जरूर बताइएगा, और आप अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करिए और अधिक से अधिक प्रश्नों को हल करिए। हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।